हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT zone में। देखिए, जो हमारा एक कंप्लीट स्टैटिक जीके का कोर्स है, जिसमें हम क्या क्या कर चुके हैं पहले मैं बताता हूँ। Ancient history कंप्लीट हो चुका है, वर्ल्ड ज्योग्राफी का मेजॉरिटी पोर्शन कंप्लीट है, केमिस्ट्री का तीन चैप्टर कंप्लीट है और उसके अलावे हम biology भी डिस्कस करें। Ancient history कंप्लीट है तो यहाँ पे इसके जगह पे ने medieval history शुरू कर दिया। वर्ल्ड ज्योग्राफी कंप्लीट होगा उसके जगह पे इंडियन ज्योग्राफी स्टार्ट करें। केमिस्ट्री कंप्लीट होगा उसके जगह पे फिजिक्स स्टार्ट करेंगे। क्लियर? तो ये हमारा चल रहा है, आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। चलिए सेकेंड चैप्टर करते हैं आज biology का। पहला चैप्टर इंट्रोडक्शन हो गया है। सेकेंड चैप्टर है क्लासिफिकेशन, classification of organism. ध्यान समझिएगा। अब क्वेश्चन होता है क्लासिफिकेशन क्यों जरूरत है, तो classification of organism discuss करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम समझते हैं ऑर्गेनिज्म क्या होता है। क्या कोई ऑर्गेनिज्म कोई नॉन लिविंग थिंग है? नहीं। ऑर्गेनिज्म सबसे पहले एक क्लियर प्रॉपर्टी होना चाहिए ऑर्गेनिज्म में, वो लिविंग थिंग होना चाहिए। Living thing, clear, living thing है, उसका एक ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर होना चाहिए, वो रिप्रोड्यूस करता है, ग्रो करता है, अडॉप्ट करता है। क्लियर नहीं? तो ये सारी प्रॉपर्टीज होती है वो होती है ऑर्गेनिज्म में। तो इसीलिए जितने भी ऑर्गेनिज्म है, तो आप बोलोगे भैया इससे तो मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिज्म है, तो विदाउट क्लासिफिकेशन, विदाउट क्लासिफिकेशन आप इसको स्टडी कर ही नहीं सकते। कैसे नहीं कि आप ऐसे मिलियंस ऑफ, आप जैसे एक चीज लिखते हो, मिलियंस ऑफ स्पेसीज के बारे में थोड़ी लिखोगे, थोड़ी आप नोटबुक में कहीं लिखोगे। इसलिए आपने क्या किया, क्लासीफाई कर दिया कि चलो इसको एक कैटेगरी में, इसको एक कैटेगरी में, इसको एक कैटेगरी में रखते हैं, ताकि इसको हम, इसके बारे में हम जान लिए, समझ लिए, तो हमें पता चला इसके अंदर जो भी है सब में वही प्रॉपर्टी होगी। इसके बारे में हम बेसिक प्रॉपर्टी जान लिए तो हमें पता चल गया कि इसके में जो भी होगी सारे में सेम प्रॉपर्टी होगी, कोई दिक्कत नहीं। जैसे हमने देख लिया मोनेरा, मोनेरा के अंदर जो भी होगी, क्या कि मोनेरा की बेसिक प्रॉपर्टी हमें पता चल गई, तो मोनेरा के जो भी एग्जाम्पल होंगे उसमें सेम प्रॉपर्टी होगी, तो हमें ज़्यादातर आगे देखने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल है। तो चलिए क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म को देखने से पहले एक वर्ड देखते हैं जिसको हम बोलते हैं टैक्सोनॉमी, ठीक है ना। टैक्सोनॉमी, टैक्सोनॉमी क्या है? टैक्सोनॉमी साइंटिफिक स्टडी है किसका? नेमिंग, डिफाइनिंग या क्लासिफिकेशन करने का। किसी भी ऑर्गेनिज्म का हम या तो नेम करते हैं या उसको, अ, क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं, या हम उसको क्लासिफाई करते हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी होता है साइंटिफिक स्टडी किसका? नेमिंग, डिफाइनिंग और क्लासिफिकेशन। कोई दिक्कत नहीं, तो हमें हो गया, तो इतना तो हमें क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्लासिफिकेशन जरूरी है तो हमें समझ में आ गया। तो क्लासिफिकेशन क्या, जो आप अभी क्लासिफिकेशन है स्टार्टिंग से ही वही क्लासिफिकेशन नहीं। क्लासिफिकेशन का सबसे पहले स्टार्ट किया था एक बंदे ने जिनका था, नाम था लीनियस। लीनियस ने क्या किया था, लीनियस ने क्या किया था, पूरे ऑर्गेनिज्म को दो किंगडम में डिवाइड कर दिया था। एक का नाम था एनिमीलिया, एनिमेलिया और एक का नाम था प्लेंटिया। ठीक है, एनिमीलिया और प्लेंटिया, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, एनिमिलिया और प्लेंटिया दो पार्ट में डिवाइड किया। तो इन्होंने सबसे पहले किया था, तो भाई इसको जिन्होंने सबसे पहले किया था इनको स्पेशल थोड़ा हम इनका आप क्या कर सकते हो, मतलब स्पेशल इसको इनको मेंशन कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। इसीलिए हमने इसको बोल दिया, हमने क्या बोल दिया इनको, हमने बोल दिया इनको फादर ऑफ टैक्सोनॉमी और इवन फादर ऑफ क्लासिफिकेशन, दो चीज बोल दिया। फादर ऑफ टैक्सोनॉमी इनको बोला, और इनको ये भी बोल दिया कि फादर ऑफ क्लासिफिकेशन, जो ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन करने वाले पहले बंदे यही है, कोई दिक्कत नहीं, दो हमने बोल दिया, ठीक है। और इवन इन्होंने नेमिंग रैंकिंग इन्होंने स्टार्ट की। तो चलिए बेसिक तो हमारा हो गया। तो इन्होंने क्या किया था, binomial nomenclature was developed by Linnaeus in, देखो अब देखो इन्होंने अपनी किताब में क्या किया था, अपनी किताब में जिनकी किताब का नाम था, उनकी किताब का नाम था सिस्टेमा नेचर। इस किताब में इन्होंने तो पहले क्या किया, ऑर्गेनिज्म को दो पार्ट में डिवाइड किया, लेकिन इन्होंने सिर्फ क्लासिफिकेशन नहीं किया, इन्होंने नेमिंग भी दी थी, नेमिंग प्लस रैंकिंग भी दी थी। क्लियर। तो नेम कैसे देंगे, इन्होंने नेम दिया दो नोमेनक्लेचर की मदद से, दो वर्ड के मदद से, दो वर्ड की मदद से। एक वर्ड था जीनस और दूसरा वर्ड था स्पीसीज, समझे ना। इन्होंने क्या किया, चलो हमने अभी तक देखा कि इनकी एक किताब है, इस किताब में इन्होंने सबसे पहले सारे ऑर्गेनिज्म को दो कैटेगरी में डिवाइड किया, एक का एनिमिलिया, एक का नाम प्लेंटिया। उसके बाद उन्होंने क्या किया, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर दिया, दो वर्ड में नाम लिखना है सबका, दो वर्ड में। जैसे एग्जांपल लेते हैं, मैन का हम होमो सेपियंस लिखते हैं, तो जो सेपियंस होता है, जो लास्ट वर्ड होता है स्पेसीज होता है, जो पहला वर्ड होता है वो होता है जीनस, समझ में आया ना। तो दो वर्ड अप्लीकेबल है, दो वर्ड होते हैं जिसमें पहला वर्ड होता है जीनस और दूसरा वर्ड होता है स्पेसीज। पहला वर्ड को हम जेनेरिक नेम बोलते हैं, generic word name, generic name. और सेकंड वर्ड होता है, जैसे देखो पहला वर्ड है जीनस, जीनस को हम बोल देते हैं जेनेरिक नेम, जेनेरिक नेम। दूसरा वर्ड है, दूसरा वर्ड होता है ना स्पेसीज, इसको हम बोल देते हैं स्पेसिफिक नेम। कोई दिक्कत नहीं। पहला वर्ड हमेशा क्या होता है, कैपिटल में होता है, दूसरा वर्ड स्मॉल में होता है। जैसे होमो सेपियंस, ऐसे लिखना होमो सेपियंस। अब एक और चीज, To the the to word name is appended the name of taxonomy. तो कभी भी ऐसे लिख सकता है, लेकिन ऐसे ज़्यादातर आप देखते नहीं होगे। जैसे ऐसे लिखा था होमो सेपियंस एल लिखा होगा। होमो सेपियंस तो आपको पता है जीनस का नाम है, यानी जेनेरिक नेम, ये स्पेसीज है यानी स्पेसिफिक नेम। एल इसीलिए लिखा रखता है क्योंकि ये सब किया कुछ ने, लीनियस ने किया, ठीक है ना। लीनियस ने, कोई कॉमा हाइफन वगैरह सब नहीं होता, ये याद रखना। तो कुछ एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, कुछ एग्जाम्पल। तो अभी तक हमने क्या क्या याद रखना है, अभी तक एक बंदे का नाम याद रखता है लीनियस। लीनियस ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम है सिस्टेमा नेचर। उसके अलावे इन्होंने पूरे ऑर्गेनिज्म को दो पार्ट में डिवाइड किया, दो पार्ट में, जिसको हम प्लांटिया और एनिमीलिया बोलते हैं, दो पार्ट में डिवाइड किया। इसीलिए और उसके बाद इन्होंने क्या किया, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर भी दिया। क्लासिफिकेशन प्लस नेमिंग दोनों इन्होंने ही किया, क्लासिफिकेशन और नेमिंग दोनों इन्होंने ही किया। तो इनका बहुत रौब था क्योंकि इन्होंने इतना काम किया था, इसलिए हमने इनको फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोल दिया, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी। कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एक किताब और है, फेमस बुक है, याद कर लेते, बस किताब का नाम याद कर लेते। उस किताब का नाम है जेनेरा प्लांटेरियम। ये किसके द्वारा लिखा गया है? बेंथम एंड प्लस हुकर, क्योंकि एग्जाम में आया हुआ ना इसलिए मैंने लिख दिया। जेनरा प्लांटेरियम ये किताब है बेंथम एंड हुकर के द्वारा लिखा हुआ है, ये याद रखना ना। तो कुछ साइंटिफिक नेम है कुछ ऑर्गेनिज्म का। मैन का है होमो सेपियंस, होमो सेपियंस। काउ का है बोस इंडिकस, बोस इंडिकस। ये होता है कैप्स में, ये होता है स्मॉल में, ये होता है जीनस यानी जेनेरिक नेम, ये होता है स्पेसी यानी स्पेसिफिक नेम। क्लियर। तो अगर आपसे पूछा जाए बेसिक यूनिट क्लासिफिकेशन का क्या है, बेसिक यूनिट यही है, बेसिक यूनिट स्पेसीज ही होता है। अब देखो ना यहाँ पे बेसिक यूनिट सबसे छोटा स्पेसीज होता है, उसका जीनस होता है। क्लियर। तो आपने ऐसे ही नहीं लिखते होमो सेपियंस ऐसे लिखते हो ना। क्लियर। उसके बाद होता है स्पेसीज, जीनस, उससे ऊपर होता है फैमिली, उससे ऊपर ऑर्डर, उससे ऊपर क्ला, क्लास, फिर फाइलम, फिर किंगडम। तो सबसे लार्जेस्ट कौन सा होता है, लार्जेस्ट यूनिट या हाईएस्ट यूनिट बोले तो होता है किंगडम। क्लियर। और बेसिक यूनिट क्लासिफिकेशन का क्या है, स्पेसीज। ठीक है। तो एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। कैट का क्या है, फेलिस डोमेस्टिका। याद ज़्यादा नहीं कर रखना है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो आया हो ना सिर्फ उसी को याद कर लेना, क्योंकि ये रटना थोड़ा टफ होता है। क्लियर। कैट का फेलिस डोमेस्टिका, डॉग का कैनिस फैमिलेरिस, कैनिस फैमिलेरिस, फ्रॉग का होगा राना टिग्रीना। देखो इवन मैं भी नहीं याद करता हूँ, मैं सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो आया है उसको देख लेता हूँ, ताकि वो मोस्ट प्रोबेबल होते हैं। ठीक है ना। और ऑब्वियसली इसको नीट वगैरह में एग्जाम देने वाले तो याद करते ही होंगे।
तो कोई ट्रिक व्रिक लगा के। टाइगर को हम पैंथेरा टिग्रिस बोलते हैं, ये फेमस होता है। मैंगो फेमस है, मैग्नीफेरा इंडिका, ये तो बहुत फेमस है। वीट वाला भी फेमस है, ट्रिटिकम एस्टिवम, क्लियर। राइस का ओरिजा सटाइवा, सटीवा। पोटैटो का ये भी फेमस है, सोलोनम ट्यूब्रोसम। उसका चाइना रोज का है हिबिस्कस रोजासीनेंसिस, क्लियर, देख लेना, मतलब ये तो बिल्कुल। नीम का ये भी जरूर जरूरी नहीं है। अजाडी रेचता इंडिका, क्लियर। मस्टर्ड का है ब्रासिका कैम्पेस्ट्राइस, और उसका इमली का है देख लेना, तुलसी का है, क्लियर। तो याद करने की जरूरत नहीं है, मतलब मैं तो बोलूँगा कि इसको आप सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो आया है ना उसको ध्यान रख लो, सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, ठीक ठीक है। टैक्सोनॉमी का तो मतलब ही समझ गया। टैक्सोनॉमी का मतलब होता है कि scientific study of naming, ranking and classification of organism is called taxonomy, clear. तो टैक्सोनॉमी में सीक्वेंस होता है ना, हायरार्की होती है ना। देखो ये सबसे देखो स्पेसिफिक, ये बिल्कुल स्पेसिफिक होते हैं, एक स्पेसीज दूसरे स्पेसीज से बिल्कुल अलग होते हैं। लेकिन जैसे मान लो एग्जाम्पल एक जीन है, जैसे मैंगो के जीन में बहुत सारे अलग अलग स्पेसीज के मैंगो आते हैं, तो ये स्पेसिफिक है। लेकिन ये क्या है, ये जेनेरिक है, इस जेनेरिक के अंदर बहुत सारे आ सकते हैं, तो फैमिली, ऑर्डर, क्लास, फाइलम और किंगडम, क्लियर। तो हायरार्की हमने देख लिया। लेकिन लेकिन जो अभी हम लेटेस्ट क्लासिफिकेशन यूज करते हैं वो किन का यूज करते हैं, हम यूज करते हैं वाइटेकर साहब का, रॉबर्ट वाइटेकर साहब का। इन्होंने बोला कि यार ये, इन्होंने बोला कि भाई लीनियस, देखो क्योंकि लीनियस ने बहुत पहले निकाला था, किताब लिखी थी लीनियस, और ये बहुत बाद है, तो इन्होंने लीनियस, लीनियस वाले को नकार दिया। इन्होंने बोला भाई लीनियस तुमने तो कुछ चीज़ों को रखा ही नहीं है, मतलब तुमने तो कुछ चीज़ों को सीधा सीधा बाहर कर दिया है, जैसे बैक्टीरिया वगैरह, वायरस वगैरह, फंगाई वगैरह, यूग्लीना, ये सब का कहाँ है, क्लियर। तो उसके बाद क्योंकि ये भी तो ऑर्गेनिज्म है, ये भी लिविंग बीइंग है, तो इस सब को भी तो रखना है, तो इसलिए रॉबर्ट वाइटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, जैसे उसमें कौन कौन था, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लेंटिया और एनिमिलिया। जो तो पुराना था उसको रखा ही एज इट इज, लीनियस भाई साहब का एज इट इज रखा है, तीन अलग इन्होंने अपना दे दिया। सबसे पहले इन्होंने सबसे पहले क्या किया, किंगडम मोनेरा। ध्यान रखिए क्या है इसमें, बस एक याद रखें, ये प्रोकैरियोट्स है। अब मैं बताता हूँ, देखो ऑर्गेनिज्म में सिर्फ एक प्रोकैरियोट्स है। अब क्वेश्चन होता है प्रोकैरियोट और यूकैरियोट क्या होता है, दोनों में डिफरेंस है, समझ लेते हैं। देखो सभी ऑर्गेनिज्म में अपना सेल होता है, मान लिया, क्लियर। सेल होता है, सेल के अंदर जो लिक्विड वाला पार्ट होता है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं, तो हमें पता है।
लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसके अंदर, ध्यान देना, जिसके ऑर्गेनिज्म में सेल के अंदर न्यूक्लियस मेम्ब्रेन नहीं होते या न्यूक्लियस ही नहीं होते। क्लियर? तो अगर मैं बात करूं सिंपल यूकैरियोट में, आपको प्रोकैरियोट में, प्रो का मतलब समझे थोड़ा सा पुराना, प्रो का मतलब हम प्रो प्लेयर आप ऐसा मत बोलना, यू ये प्रो का मतलब यहाँ पे थोड़ा पुराना आप लेना है, पुराना। क्लियर? तो देखो यहाँ इसके पास न्यूक्लियस कहाँ है, इसके पास अपना न्यूक्लियस नहीं है, न्यूक्लियस नहीं है तो न्यूक्लियस मेम्ब्रेन नहीं है ना, ये वाला की मैं बात कर रहा हूँ, इनक्लोज न्यूक्लियस मेम्ब्रेन अगर अपन, तो प्रे प्रोकैरियोट के पास न्यूक्लियस मेम्ब्रेन नहीं है। तो आप बोले भैया न्यूक्लियस मेम्ब्रेन नहीं है तो न्यूक्लियस नहीं तो इसका डीएनए या जो जेनेटिक मटेरियल होंगे वो कहाँ होंगे भाई, जेनेटिक मटेरियल इसी में, इसी साइटोप्लाज्म ही होते हैं, इसी लिक्विड पार्ट में घुलते मिलते रहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले किंगडम मोनेरा में क्या है, इसके पास अपना do not contain an organise nucleus with surrounding में, ना न्यूक्लियस है ना उसके बाद सराउंडिंग मेम्ब्रेन। भाई न्यूक्लियस ही नहीं है तो मेम्ब्रेन का है, मेम्ब्रेन का मतलब एक दीवार सिर्फ होता है, ठीक है ना। लेकिन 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 सेल वॉल आपको दिखेगा अच्छे से, सेल वॉल दिखेगा, दिख रहा है ना, सेल वॉल होता है, कोई दिक्कत नहीं, सेल वॉल हो। तो हमें क्या याद रखना है, मोनेरा में प्रोकैरियोट है, याद कर लिया, न्यूक्लियस और न्यूक्लियस मेम्ब्रेन नहीं है, याद कर लिया, लेकिन सेल वॉल है तो एग्जाम्पल बता दो, एग्जाम्पल बहुत सारा है, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और आर्किडोबैक्टीरिया, ये सब जो भी माइक्रो और स्कोपिक है, सारे माइक्रोस्कोपिक नहीं लेकिन बहुत सारे माइक्रोस्कोपिक इसी में आते हैं। क्लियर? एग्जाम्पल हमने देख लिया क्या क्या है, bacteria, archaeobacteria, blue green algae और cyanobacteria, blue green algae. Clear है, ये आपको पता है ना ऑटोट्रॉफिक होता है। ठीक है, नेक्स्ट है किंग किंगडम प्रोटिस्टा है। देखो क्योंकि हम क्लासिफिकेशन किसका करें तो सबसे लार्जेस्ट है किंगडम है, तो एकदम kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom आगे हम डिस्कस करेंगे फंगाई, प्लेंटिया अरेनमेलिया। तो आप यहाँ देखोगे एक अगर प्लांट का बात करें, प्लांट का, तो प्लांट में बहुत सारे फाइलम होंगे, क्लियर। और उसका एक पर्टिकुलर फाइलम लेंगे उसमें बहुत सारे क्लास, एक क्लास लेंगे तो बहुत सारे ऑर्डर, एक ऑर्डर लेंगे तो बहुत सारे फैमिली, ऐसे होता है। एक फैमिली तो बहुत सारे जीनस, एक जीनस तो उसमें बथेरे स्पेसीज, ऐसे होता है। ठीक है, किंगडम प्रोटिस्टा। तो अब खुश देखो, ऑर्गेनिज्म था उसमें एक प्रोकैरियोटिक था तो उसमें एक मात्र मोनेरा था। तो आपसे सिंपल पूछेगा कि क्या कौन कौन से ऑर्गेनिज्म है जो प्रोकैरियोट है, तो सिर्फ एक मोनेरा। क्लियर। अब देखते हैं यूकैरियोटिक, तो इसके पास भाई न्यूक्लियस और न्यूक्लियस मेम्ब्रेन तो आ गया है, आ गया है। तो इसमें भी है कि क्या भाई इसमें एक ही सेल है, यूनिसेलुलर एक ही सेल है, तो एक सेल वाला एक ही एग्जाम्पल है प्रोटिस्टा। तो देखो सिंपल समझो, ऑर्गेनिज्म में दो पार्ट में हमने डिवाइड किया। देखो वही पांच ही है, है तो पांच ही, एक दो, बस हमने थोड़ा सा और ऑर्गेनाइज कर दिया ताकि आपको समझ में आने। देखो है तो वही ऑर्गेनिज्म, लेकिन पहला हम देखते हैं भाई इसमें से प्रोकैरियोटिक कौन है, उसको अलग छाड़ देते हैं। अब अब बात करते हैं यूकैरियोटिक कौन है, तो यूकैरियोटिक की जब भी बात करते थे तो उसमें चार आ जा रहा था। यूकैरियोटिक सारा है, प्रोटिस्टा, प्लेंटिया, फंगी और एनिमिलिया। लेकिन हम यूकैरियोटिक में ऐसा चुनते हैं जो यूनिसेलुलर है। भाई ये प्लीज स्क्रीनशॉट ले लो, आपको पूरा इसी में खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। यूकैरियोटिक की बात, सब प्रोटिस्टा की बात करें तो इसके पास यूनि यूनिसेलुलर है, मतलब यूनिसेलुलर है, एक सेल है। और यूकैरियोटिक तो आ गया है, लेकिन यूकैरियोटिक में बिल्कुल प्रिमिटिव है, बिल्कुल प्रिमिटिव है कि भाई अभी अभी प्रोकैरियोटिक के बाद यूकैरियोटिक बनना ही स्टार्ट हुआ है, तो ये एकदम नया यूकैरियोटिक होगा, नया, क्लियर, क्योंकि ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं हुआ है। Primitive eukaryote except green algae, they include both unicellular. देखो इसमें क्या होता है, एक बारी और देख लेते हैं। देखो किंगडम प्रोटिस्टा में क्या है, यूनिसेलुलर तो है, हमने मान लिया कि भाई प्रोकैरियो यूकैरियोटिक में कई है, उसमें यूनिसेलुलर एक ही है, क्लियर। लेकिन एक्सेप्शन है ग्रीन एल्गी, एक ही एक्सेप्शन है ब्लू ग्रीन एल्गी कि वो प्रिमिटिव यूकैरियोटिक नहीं है, क्लियर। इसमें क्या होता है, देखो mode of nutrition, mode of nutrition कि भाई तुम खाना कैसे ऑब्जॉर्ब करते हो, कैसे बनाते हो, इसके बेसिस पे हम प्रोटिस्टा को कई भाग में डिवाइड कर सकते हैं। इसमें कई अलग अलग टाइप के आ जाते हैं, जैसे एक ग्रीन ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनाइजेशन हो, ऑर्गेनिज्म हो जाएगा जो भाई खुद खाना बना लेता है। उसके अलावा नॉन ग्रीन हेट्रोट्रॉपिक होगा भाई जो दूसरे पे डिपेंड रहता है। और कुछ ऐसे होंगे जो चलता है, लोकोमेशन होता है, क्लियर, ये सब देखो। और ये लोके लोकोमेशन की बात करते हैं, ठीक है ना। तो सिंपल समझो कि आप प्रोटिस्टा को कई बेसिस में डिवाइड करते हो, किस बेसिस पे, कई टाइप में डिवाइड करते हो, किस बेसिस पे, मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे। कुछ को हम ऑटोट्रॉपिक बोल देते भाई खुद खाना बनाता है, कुछ को पैरासाइट बोल देते कि भाई किसी और पे कंप्लीटली डिपेंड है, किसी को सैप्रोफाइटिक बोल देते कि बिल, बिल्कुल डीकम्पोजिशन वाले पार्ट में डिपेंड है, क्लियर। इसका एग्जाम्पल है डाया एटम फ्लैजलेट और प्रोटोजोआ इसका एग्जाम्पल है। उसके बाद एक यूग्लीना है, यूग्लीना इसका एग्जाम्पल है। यूग्लीना क्या है, ये दोनों या तो ये तो हेट्रोट्रॉपिक भी है और ऑटोट्रॉपिक भी है, तो इसलिए यूग्लीना को हम प्लेस करते हैं प्लांट और एनिमल के बीच में। तो प्लीज ये एग्जाम्पल याद रखना, यूग्लीना को क्या है, हम प्लांट और एनिमल के बीच में कैटेगराइज करते हैं, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल हमने देख लिया, कुछ ग्रीन ऑटोट्रॉपिक है जिसका एग्जाम्पल हमने देख लिया ये वाला, और उसके बाद कुछ यूनिसेलुलर नॉन ग्रीन हेट्रोट्रॉपिक है, जिसका एग्जांपल है यूग्लिना, एमीबा और पैरामीशियम, ये सब एग्जांपल है। और नेक्स्ट है किंगडम फंगाई की बात करते हैं। Kingdom fungi they are multi cellular obviously देखो ध्यान देना, मल्टी सेलुलर की बात करते हैं, मल्टी सेलुलर तो उसमें दो है, क्या इसके पास सेल वॉल है या सेल वॉल नहीं है। अगर बात करें सेल वॉल की, सेल वॉल की तो दो है इसमें, एक है जो खाना खुद बनाता है ऑटोट्रॉपिक, एक खुद दूसरे पे डिपेंड रहता है, उसको हम बोलते हैं फंगाई। तो अब समझिए फंगाई कौन होगा, ये, ये इसमें क्या क्या कैरेक्टर होगा, यूकैरियोटिक, उसके अलावा मल्टी सेलुलर है, सेल वॉल भी है, लेकिन हेट्रोट्रॉपिक है। चार कैरेक्टर तो हमने यहीं से लिख लिया किसी फंगी का, समझ में आया ना। तो देखो these are multicellular eukaryotic and saprophytic, saprophytic दूसरे पे डिपेंड होते हैं, clear. Most fungi made up of a thread like hyphae के बने होते हैं रादर देन सेल। जो अधिकतर जो फंगी होते हैं ना वो थ्रेड लाइक हाइफी के बने होते हैं रादर देन सेल, जैसे सेल से नहीं बन के ऐसे थ्रेड लाइक हाइफी से बने होते हैं, ठीक है। और there are many nuclei distributed in the continuous cyto, continuous cytoplasm. Cytoplasm क्या है? सेल है, सेल के बीच में जो लिक्विड पार्ट होता है ना उसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म, बेसिक आपको समझाने के लिए, क्लियर। उसके बाद इसमें बहुत सारे न्यूक्लियाई स्प्रेड होते हैं कंटिन्यूअस मैनर में, इसी की बात करते हैं। लेकिन ये क्लोरोफिल इसके पास नहीं होता। अब बोलो ये कैसे पता चला भाई, हमने यहाँ देखा ना भाई क्लोरोफिल इसके पास रहता तो खुद खाना नहीं बना लेता, लैक क्लोरोफिल। अब इसके पास सेल वॉल है तो सेल वॉल में क्या प्रेजेंट है, चिटीन प्रेजेंट है, क्लियर। सेलुलोज के जगह पे यहाँ पे चिटीन प्रेजेंट होता है। अब एक और चीज, फूड रिजर्व इसके किसके फॉर्म में होता है, ग्लाइकोजिन के फॉर्म में होता है। ग्लाइकोजिन और वाइल के फॉर्म में फूड रिजर्व होता है। तो आप सिंपल पूछ सकता है किंगडम फंगी में जो फूड रिजर्व होता है किस फॉर्म में होता है, तो आप बोलना है ग्लाइकोजिन के फॉर्म में और वाइल के फॉर्म में, क्लियर। एक और चीज, फंगी क्या करता है, एल्गी के साथ एक सिम्बायोसिस रिलेशनशिप बना रहता है और इससे लाइकेन फॉर्म करता है, याद करना है। एग्जाम्पल क्या क्या है फंगी का, ईस्ट, मशरूम, पेनिसिलियम, म्यूकोर, ये सब एग्जाम्पल है फंगी का। क्या क्या प्रॉपर्टी है, मल्टी, सबसे पहले ऊपर से देखते हैं, ऊपर से यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक के बाद मल्टी सेलुलर और नीचे आते हैं सेल वॉल है। सेल वॉल किस चीज का बना है, चिटीन का बना है, सेलुलोज का नहीं बना है। सेल वॉल देख लिया। खाना किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करता है, ग्लाइकोजिन और वायल के फॉर्म में, याद कर लिया। उसके बाद इसके बाद अपना सेल वॉल होता है, खाना खुद नहीं बनाता, यानी क्लोरोफिल नहीं है इसके पास, ठीक है ना, यानी ये हेट्रोट्रोपिक है, दूसरे पे डिपेंड रहता है। एग्जाम्पल हमने देख लिया, कई सारा ईस्ट है, पेनिसिलियम है, म्यूकोर है, ये सब एग्जाम्पल हमने देख लिया। क्लियर, ऐसे करके रिवाइज भी हमारा हो गया। क्लियर। और जो इसके सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म है उसमें न्यूक्लियाइड डिस्ट्रीब्यूटेड है कंटिन्यूअस मैनर में। उसके बाद नेक्स्ट है प्लेंटिया की बात करते हैं। भाई फीचर्स देखो, याद करने का कोशिश करो, यहाँ से याद करने की कोशिश करो। यूकैरियोटिक है, यूकैरियोटिक के बाद क्या है, प्लेंटिया की करते हैं। यूकैरियोटिक के बाद मल्टी सेलुलर है, सेल वॉल है, फोटोट्रोफिक है, खुद खाना बना लेता है, क्लोरोफिल है, ठीक है ना। These include all eukaryotic, chlorophyll जिसमें है, मल्टी सेलुलर है इसको, और इसके बहुत सारे पार्ट हमने देख लिए, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, ये सब प्लेंटिया पार्ट है। एनिमिलिया में है, ये यूकैरियोटिक है, मल्टी सेलुलर, लेकिन सेल वॉल नहीं है, सेल वॉल नहीं है, क्लोरोफिल भी नहीं है, और यूजली ये मोबाइल होते हैं और हेट्रोट्रोपिक होते हैं। Example hydra, tape worm, earthworm, cockroach, starfish, fish, reptile, bird, mammal. ये सारा एनिमिलिया प्लेंटिया का क्लासिफिकेशन हम डिस्कस कर चुके हैं वैसे भी लूसेंट में, एक बारी और डिस्कस करें एक बुक के साथ ज़्यादा और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के साथ। क्लियर, तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो मिलते हैं, आप एक नंबर याद कर लो, इस नंबर पे कभी भी आप मैसेज कर सकते हो, थोड़ा लेट हो सकता है रिप्लाई में, 9582062485। क्लियर, व्हाट्सअप करना मोस्ट प्रेफरेबल। क्लियर, आप आराम से ज्वाइन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, चलिए, thank you, thank you so much. और इसमें फ़ायदा क्या होता है, आप पीडीएफ फ्री में मिलता है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वाला पीडीएफ। क्लियर, आपने देखा पिक्चर मैंने डाला। क्लियर, वैसे बुक लोगे तो आपको नॉर्मल मिलेगा ना, उसके अलावा डाउट पूछ सकते हो, कोई ऐड वैड नहीं होता वीडियो में। क्लियर, चलिए मिलते हैं फिर, thank you, thank you so much.